हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी क्लास नाइन्थ की मैथमेटिक्स की worksheet 67। Date is 14 December 2020 and topic is revision. किस चैप्टर की? पॉलिनोमियल्स की, यानी हमारे चैप्टर टू जो है बहुपद, उसकी हम आज रिवीजन कर रहे हैं। तो अब रिवीजन ऑफ वर्कशीट है सेवन, एट एंड नाइन। तो स्टार्ट करते हैं। Select the correct answers in question number one two five, यानी प्रश्न संख्या एक से चार में सही उत्तर का चयन कीजिए। तो अब फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is are और आर पॉलिनोमियल्स, यानी निम्न में से बहुपद बताइए कि इनमें से पॉलिनोमियल कौन है, बहुपद कौन है। तो सबसे पहले तो हमें याद कर होना चाहिए कि बहुपद कौन सा होता है। पॉलिनोमियल किसमें कहते हैं? जहां पर हमारे एक से ज़्यादा पद हो, यानी टर्म ज़्यादा हो, तो वो हमारे बहुपद होते हैं। और साथ ही साथ जहाँ पर जो हमारा वेरिएबल है, यानी जो चर है, जैसे यहाँ पर है x, तो उसकी पावर, उसकी घात जो है वो एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए, एक होल नंबर, यानी ज़ीरो, वन, टू, थ्री ये होना चाहिए। वो नेगेटिव नंबर नहीं हो सकता, ना ही फ्रैक्शन में नंबर हो सकता है। ठीक है, तो अब इन्हीं रूल्स को फॉलो करते हुए हम चेक करते हैं इनमें से हमारे पॉलिनोमियल यानी बहुपद कौन से हैं। तो सबसे पहला है root seven x plus five, तो यहाँ पर x की घात क्या है? एक, यानी पावर वन है, तो ये हमारा बहुपद है, यानी पॉलिनोमियल हो गया, तो आंसर ए हमारा करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है एट। अब आठ जो है वो हमारा क्या होता है? कांस्टेंट बहुपद, कांस्टेंट पॉलिनोमियल बोलते हैं इसे हम, तो ये भी हमारा बहुपद हो गया। फिर है सी एक बटा दो एक्स, तो यानी अगर आप इसे कन्वर्ट करें तो ये क्या आएगा? एक बटा दो एक्स पावर माइनस वन, यानी घात माइनस आ गई, तो ये बहुपद नहीं हो सकता। उसी प्रकार नीचे वाला जो प्रश्न है पाँच एक्स की घात पाँच बटा दो, तो मैंने अभी बताया कि हमारा घात जो है वो फ्रैक्शन में नहीं हो सकती, यानी ये भी बहुपद नहीं है। तो ए और बी जो है हमारे करेक्ट आंसर्स हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number two, the terms of the polynomial x cube minus four x square minus three x plus two are, यानी बहुपद x cube minus four x square minus three x plus two के पद। हमें यहाँ पर पद बताने हैं। अब इसके सबसे पहले हम पद खुद लिखते हैं कि इसके पद क्या-क्या हो सकते हैं। तो अब हम यहाँ ध्यान से देखें तो पद क्या-क्या होंगे। एक्स क्यूब फर्स्ट टर्म ये हो गई, फिर बनेगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर, फिर माइनस थ्री एक्स और फिर लास्ट में आया टू, वो भी प्लस का। तो अब ये वाला आंसर हमें कहाँ मिल रहा है? ये आंसर हमें मिल रहा है हमारे ऑप्शन, ध्यान से देखो ऑप्शन किस में मिल रहा है, सी में। प्लस टू में यहाँ पर जो है कॉमा नहीं है, इसलिए हम minus three x plus two पूरी एक टर्म एक साथ नहीं ले सकते। तो सी जो है हमारा वो हमारा करेक्ट आंसर है, तो हम सी को मार्क कर देते हैं।
Next question, coefficient of x square in x square minus one into x minus two is, यानी बहुपद x square minus one into x minus two में एक्स स्क्वायर का गुणांक, यानी इसके गुणा में कौन सा अंक है। अब यहाँ हम सीधे एक्स स्क्वायर के आगे देखकर इसे बता नहीं देंगे कि भैया एक है इसका गुणांक, कोएफिशिएंट वन है, नहीं, पहले हम इसे सॉल्व करेंगे, यानी एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स माइनस टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करके हल करेंगे। तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर इन दोनों से गुणा होगा, मल्टीप्लाई होगा, तो x cube minus two x square, फिर माइनस वन की बारी आई तो माइनस एक्स प्लस टू। अब ये बना हमारा पॉलिनोमियल बहुपद। इसमें हमें देखना है कि एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, तो क्या है कोएफिशिएंट, वो है माइनस टू, तो आंसर हो गया ए, तो ए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। अब नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, the degree of the polynomial root five, यानी बहुपद रूट पाँच की घात क्या है। तो जो हमारा नंबर कांस्टेंट होता है, जैसे रूट फाइव है, तो यहाँ ऐसे कांस्टेंट नंबर के लिए हमारी घात क्या होती है, हम यहाँ पर अगर कोई चर जो है एक्स हमने लिया वेरिएबल, उसकी घात हम ज़ीरो लेंगे, तो एक्स की घात होगी ज़ीरो यानी one, root five into one one हो जाएगा। यानी हमें पता है जो हमारे कांस्टेंट पॉलिनोमियल होते हैं वहाँ पर डिग्री यानी उसकी जो बहुपद की घात होती है वो होती है ज़ीरो, तो आंसर हो गया बी। नेक्स्ट है the zeros of the polynomial x square minus two x are, यानी बहुपद x square minus two x के शून्यक क्या हैं, तो इसे हल करके देखते हैं। तो ये x square minus two x शून्यक निकालने हैं, तो यानी जीरोस निकालने के लिए जीरो से ही कंपेयर करेंगे। अब यहाँ से हमने x कॉमन निकाला, अंदर बचा x minus two is equal to zero. एक बार हमने x को ज़ीरो रखा और एक बार x माइनस टू को ज़ीरो रखा, तो हमें क्या वैल्यू मिली, x की वैल्यू ज़ीरो मिली और x की वैल्यू टू मिली। तो आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी। तो हमें दो जीरोस यानी टू जीरोस हमें यहाँ मिले, दो शून्य। नेक्स्ट है हमारा राइट ट्रू और फॉल्स, यानी हमें बताना है कि सही है या गलत जो हमें यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हैं। अब एक एक करके स्टेटमेंट देखते हैं। Every polynomial is also an equation, प्रत्येक बहुपद एक समीकरण भी हो सकता है। तो क्या प्रत्येक बहुपद एक समीकरण भी होता है? नहीं, जब तक हम उसे किसी से इक्वेट नहीं करते, किसी के समान नहीं करते, तब तक वो समीकरण नहीं बनता, यानी इक्वेशन नहीं बनता। तो पहला स्टेटमेंट हो गया हमारा फॉल्स, यानी यहाँ हम क्या लिखेंगे, ये हो गया गलत, क्योंकि सही गलत बताना है। फिर है एवरी पॉलिनोमियल इज बाइनोमियल, सारे बहुपद जो होते हैं वो द्विपदी होते हैं। द्विपदी क्यों? त्रिपदी भी हो सकते हैं, तीन से ज्यादा पद भी हो सकते हैं, मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, कुछ भी हो सकता है। यानी ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया, फॉल्स, यानी गलत।
अब आ जाए तीसरे पार्ट पे। अब बाइनोमियल में हैव डिग्री फाइव, द्विपदी बहुपद की घात पांच भी हो सकती है। हो सकता है ऐसा? क्यों नहीं हो सकता? अगर हम लिखें x की घात पांच जमा छः तो दो पद हो गए, हमारे पास बाइनोमियल हो गया और घात क्या है फाइव, यानी ये हो गया हमारा ट्रू, यानी इस पे हम क्या लिखेंगे, ये स्टेटमेंट है हमारा सही, तो ये हो गया सही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, degree of zero polynomial is not defined, कि शून्यक बहुपद की घात अपरिभाषित होती है। वो तो हमें पता ही है, शून्य के साथ कोई जो बहुपद है शून्य, उसकी घात हम देख ही नहीं सकते, वो अपरिभाषित है, नॉट डिफाइंड है। तो ये हो गया ट्रू, यानी ये भी हो गया हमारा सही। Next, zero of a polynomial is always zero, कि एक बहुपद का शून्यक हमेशा जीरो होता है। ये तो जरूरी नहीं, क्योंकि हमने ऊपर देखा हमारे पास क्या है, दो भी आया उत्तर, तो ये हो गया हमारा फॉल्स, यानी गलत। तो शून्यक तो कुछ भी हो सकता है, जीरोस किसे बोलते हैं हम जीरोस, जो उस पॉलिनोमियल को यानी उस बहुपद को पूरे मान को, उसकी वैल्यू को जीरो बना दे। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, find the zeros of the following polynomials, निम्नलिखित बहुपद के शून्यक ज्ञात कीजिए। तो अब इनके शून्यक ज्ञात करें। फर्स्ट पार्ट क्या है, टू एक्स प्लस फाइव, तो अब टू एक्स प्लस फाइव का हमें शून्यक ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे, इसको जीरो के बराबर रख देंगे। अब जीरो के बराबर रखा तो x की वैल्यू क्या मिल गई, माइनस फाइव बाय टू, तो ये हो गया हमारा पार्ट वन। अब पार्ट टू है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है, एक्स स्क्वायर माइनस वन को जीरो के इक्वल रखा, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन को हम x minus one into x plus one लिख सकते हैं, इज इक्वल टू जीरो। तो एक बार हम एक्स माइनस वन को जीरो रखेंगे, एक बार एक्स प्लस वन को जीरो रखेंगे, तो आंसर मिल गया x is equal to one और x is equal to minus one. तो सेकंड पार्ट में हमें दो जीरोस यानी दो शून्यक मिले और उत्तर क्या आ गया, ये ये हमारा आंसर हो गया। अब next five x minus four, यानी फाइव एक्स माइनस फोर जो है इसे हमें जीरो के इक्वल रखना है। तो अब हम फाइव एक्स माइनस फोर को जीरो रखें तो x की वैल्यू आ गई फोर बाय फाइव यानी चार बटा पाँच। और लास्ट थ्री एक्स जो है वो देखना है, तो थ्री एक्स, थ्री एक्स को जब हम जीरो रखेंगे, फोर्थ पार्ट हमारा है थ्री एक्स, इसको जीरो रखेंगे तो x की वैल्यू क्या मिल गई, जीरो। तो ये हो गए हमारे x के मान यानी जीरोज ऑफ द पॉलिनोमियल या बहुपद के शून्यक।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the value of the polynomial five x minus four x square plus three at x is equal to zero, x is equal to one, x is equal to minus one और x is equal to two. यानी निम्नलिखित पर बहुपद पाँच एक्स माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन के मान ज्ञात कीजिए जब हमारा x ज़ीरो के बराबर हो, एक के बराबर हो, माइनस एक के बराबर हो और साथ ही साथ x किसके बराबर हो, दो के बराबर हो। तो अब हम इसे हल करते हैं। सो आंसर एट यानी हल आठ जो है हमारा, हमें पॉलिनोमियल यानी बहुपद क्या दिया हुआ है, five x minus four x square plus three, और इसमें हम डिफरेंट x की वैल्यू डाल के वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमें देखना है x is equal to zero कि जब हमारा x ज़ीरो हो तो हमने क्या करना है, अगर ये हमारा px है तो सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना है p0, यानी जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हम ज़ीरो रखते जाएंगे। तो ये हो गया ज़ीरो का स्क्वायर प्लस थ्री, यानी ज़ीरो माइनस ज़ीरो प्लस थ्री, तो आंसर क्या आ गया, थ्री। हो गया सॉल्व। अब सेकंड है हमारा जब हमें x is equal to one दिया हुआ है, यानी p of वन, कि जब हमारा x वन हो तब क्या होगा, तो x में जहाँ जहाँ x है वहाँ हम वन रखते जाएं, यानी four into one square plus three, तो ये हो गया फाइव, ये माइनस फोर प्लस थ्री, तो आंसर क्या आ गया हमारे पास, फोर। अब थर्ड पार्ट देखें, थर्ड पार्ट में हमें x को क्या रखना है, माइनस वन, यानी p of minus one, यानी five into minus one minus four into minus one का स्क्वायर प्लस थ्री, तो यहाँ मिला माइनस फाइव। ये अब माइनस वन का स्क्वायर करेंगे, पावर जो है वो इवन नंबर है यानी सम संख्या है तो वो प्लस बन जाएगा, तो बाहर का माइनस माइनस रखेगा और ये हो गया प्लस थ्री, तो यहाँ पर आंसर क्या मिलेगा हमें, यहाँ मिला हमें माइनस सिक्स। अब नेक्स्ट वैल्यू क्या है हमें, x को क्या रखना है, अब x को रखना है टू, यानी p of two, five into two minus four into two का स्क्वायर प्लस थ्री, तो ये हो गया टेन माइनस सिक्सटीन प्लस थ्री, और इसे सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ मिला हमें माइनस का थ्री। हो गया सॉल्व। तो ये है हमारी आज की वर्कशीट। इसी टाइप के और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.